जब हम लोग वाइट सिमेंट में कुछ पिगमेंट हम लोग एड़ करते हैं तो यह कलरफुल सिमेंट हो जाता है आखिर यह पिगमेंट कौन सा होता है मिर भाई तो पिगमेंट इन दा फॉर्म आफ कोबाल्ट क्रोमियम आईरन ऑकसाइड होगा मैलेज ऑकसाइड नमस्कार दोस्तों स्वागा थे आपका कॉंसेप्ट दे जल्पे मैं हो प्रिंस पांडे भाई मेरे आज हम लोग देखेंगे मिर भाई टाइप्स ऑफ सिमेंट देखो थुरा सा वीडियो के अंतक बने रहना बहुत ही जवर्दस्त वीडियो जाने वाला है और टाइप्स ऑफ सिमें हैं वो सारे आपके किलियर कर दिये जाएंगे तो भाई मेरे टाइप्स ऑफ सिमेंट आखिर सिमेंट कितने प्रकार के होते हमने आपको बताया पिछले वीडियो में कि OPC लो हीट सिमेंट रेपिट हार्डनिक सिमेंट सलफेट रेसिस्टिंग सिमेंट है और पीक सेटिंग सिमेंट हाई एलुमीना सिमेंट ऐसे बहुत सारे सिमेंट हमने आपको बताया तो भाई आज हम देखेंगे OPC के बारे में देखेंगे आपके शलेबस में पढ़ना है कि OPC है क्या चीज़ OPC किसी चीज़ से मिलके बना होता है OPC का प्रपर्टीज क्या होता है OPC का फिल्ड परसेंट जो होता है सिमेंट ये पूरे वर्ड में लगभग 60 परसेंट सिमेंट ओपीसी बिस्ट नहीं यूज किया जाता है तो पहला पॉइंट आपका किलियर हो गया है दूसरा हम लोग इसमें देखेंगे इसका फाइनेस जो आपका प्रॉपटीज है इसका कि ओपीसी का क क्या क्या प्रॉपटीज होते हैं तो पहला प्रॉपटीज मेरे भाई फाइनेस मोडिलस इसको थुड़ा सा नजर अंदाज कर देना फाइनेस मोडिलस के बारे में हम जब लोग एग्रिगेट पढ़ेंगे तो वहां पे हम आपको बहुत बढ़िये तरीक से फाइनेस मोड जो होता है ओपीसी का यह objective question के view से ही हम लोग इतना short notes आपका तयार कियें कि board से आप short notes बना लेना और जो आपका detailed notes रहेगा वो हम आपको PDF के रूप में आपको दे देंगे ठीक है तो finance modulus should not greater than देखना greater than और should not less than का मतलब पता चलता है अब देखो greater e हो गया इसमें हम लोग काट दे यानि कि should not greater than यहां अगर कोई value है हम लोग ऐसे कर दिये greater इधर करके यानि कि यहां एक सगर value है यहां कुछ value हमको दिखाना है यानि कि एक से बड़ा नहीं होगा यह होता है अब छोटा करना होगा तो ऐसे हम लोग देखो छोटा करना होगा तो ऐसे यानि कि एक से छोटा कोई value ना हो तो should not greater than समझ में आया should not greater than 10% यानि 10% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए greater और less में फसना नहीं है यह symbol थुरा सा ध्यान रखना है soundness ज्यादा तो लोग funds जाते है soundness value जो होता है मिर भाई हम लोग soundness जो किये थे उसमें expansion हमने देखा था वही expansion के बारे में कह रहा है कि 10 mm से ज्यादा नहीं होना चाहिए OPC के लिए इसका हमने आपको list भी दिया था हमने soundness value OPC के लिए कितना होगा और 5 a.m. भी देखे थे हम लोग ठीक है तो यहां से अब देखेंगे तिसरा जो इसका point है initial setting time and final setting time of cement जो होता है OPC यानि कि initial setting time of OPC should not less than 30 minutes and final setting time of OPC should not greater than 600 minutes यह थुरा सा ध्याम से देखना कि जो इसका initial setting time होगा वो 30 minutes से कम नहीं होना चाहिए और 600 minutes यानि कि 10 घंटा से जाला नहीं होना चाहिए यह objective question भी पूछ सकता है अब देखेंगे लोग चौथा point है कि compressive strength of OPC after 3 days should not less than 23 Nm2 and should not less than after 7 days 33 Nm2 and after 28 days should not less than 43 Nm2 यानि कि जब हम लोग OPC का हम लोग देखेंगे initial setting time है जो compressive strength देखेंगे हम लोग compressive strength test हमने बताए आपको कैसे करना है ठीक है यह वीडियो लंबा हो जाए इसके कारण थुरा सा हम लोग short में भागेंगे इसमें कि 3 दिन के बाद जो आपका compressive strength होगा OPC का 33 से कम नहीं होना चाहिए 33 से कम नहीं होना चाहिए 7 दिन के बाद 33 28 दिन के बाद 43 हमने देखा था OPC 33 का आपको हम बताये थे OPC 33 का यहाँ पर 33 आया था after 28 days curing after 28 days curing 43 and OPC 53 का after 28 days curing कितना 53 से कम नहीं होना चाहिए यह आप ध्यान रखिएगा field application मिर भाई देख लेते हैं कि OPC का जो होता है field application यानि कि use हम लोग कहां कहां करते हैं हम लोग normal construction work में हम लोग OPC 43 grade का हम लोग use कर लेते हैं यानि normal construction में क्या चीज़ आ जाएगा आपका छट आ जाएगा यानि कि slab आ जाएगा column आ जाएगा, footing आ जाएगा, यह सारे चीज़ के बारे में हम लोग इसमें मतलब कि इसका use हम लोग करेंगे used in construction of beam, slab, column, footing, OPC यह आपका पहला clear हो गया होगा notes बहुत ही अच्छे तरीके से बना दिया गया, tensor नहीं लेना है, ठीक है यह आप समझते जाओ, अब देखते हैं भाई मेरे rapid hardening cement नाम से ही असपष्ट हो रहा है, rapid hardening यानि कि जल्दी से यह hard कर जाए, वही cement होता है rapid hardening cement है, भाई मेरे इसमें देखेंगे इसको also known as early astring cement है, यानि कि rapid hardening cement is also known as the early astring cement यानि कि जल्दी astring देने वाला cement ही हम इसे कहते हैं, देखो इसका IS code थोरा सा देखेंगे ना, IS 8041-1990 यह objective question में IS code पुछ सकता है, दम ध्यान में रखना पूरे cement का objective question यहां से उठते हैं, ठीक है, इसमें देखो क्या करते हैं in this cement, in this cement, या in manufacturing of rapid hardening cement the amount of C3A, rapid hardening, जल्दी hard होगा, कौन सा चीज़ का amount हम लोग बढ़ाएंगे, C3A हमने बताया था bogus compound में, कि bogus compound 4 गो होता है, C3A होता है, C2S होता है C3A होता है, C4AF होता है, यह हमने आपको बताया था, तो इसमें क्या होना चाहिए in manufacturing of rapid hardening cement, the amount of C3A is greater than the C2S यानि कि amount of C3S जो होगा मेरे भाई, वो C2S से जादा होगा, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि C3S हमने बताया था, कि वो जलदी set करता है, जलदी set करवाता है cement को C3S का heat of hydration जादा होता है, हमने आपको बताया था, कि जैसे ही heat of hydration जादा होगा मेरे भाई, तो उस cement का strength भी जादा होगा, यानि कि heat of hydration is directly proportional to the strength हमने आपको बताया था, यहाँ पर वही concept लगता है, C3S rapid hard हमको जलदी से hard करना है, C3S का amount बढ़ाना पड़ेगा, C2S का घटाना पड़ेगा, घटाएंगे का है या कि C2S जो होता है, वो बाद के दिनों में strength देता है, यही कारान हम लोग इसका amount पे घटा देते हैं, reduce कर देते है जो इसका cost होता है, मेरे भाई, rapid hardening का वो 10% जादा होता है किसे? OPC से, and after 1 days of strength जो होता है इसका, वो 3 days of strength के equal होता है किसके OPC, यानि कि OPC जेतना 3 दिन में strength लाएगा न, 16 newton per mm square, उतना ये एक दिन में rapid hardening ला देता है, यह strength अपना परपटीश देखते हैं, इसका fineness modulus जो होता है, should not greater than 5% and soundness value जो होता है, should not greater than 10 mm and initial setting time जो होता है, should not less than 30 minutes and final setting time जो होता है, मेरे भाई, वो should not greater than 600 minutes होता है और इस जो short note से इससे आपको पूरा जो cement हो असानी से clear हो जाएगा, ठीक है, अब देखेंगे compressive strength है, after one day, rapid hardening हम लोग देखे थे कि one day strength वाला भी आपको notes में दिये हैं, notes में दे दिये हैं, या नहीं दिये हैं, तो उसको दे देंगे हम लोग कि कैसे strength वाला याद रखना है after one day जो होगा, should not less than 16 newton per mm square, and after seven days, after three days, should not less than 27 newton per mm square, इसका strength नहीं आना चाहिए compressive strength हम लोग test से हम लोग इसको निकालेंगे, ठीक है, ये अप ध्यान में रखना, सारे भैलू, आप ध्यान में रखना, ये objective question बहुत पूछ सकता है, ठीक है यूज कहा करते हैं हम लोग rapid hardening का, भाई मेरे जल्दी से cement set कर रहा है, हम लोग कहाँ पे use करेंगे, इसका severe pipe होगा, नाला होगा, वहाँ पे हम लोग यदि कहीं नाला food part गया हो, हम लोग को जल्दी से उसको repair करना है, ताकि वो ज़र नाला का पानी है, वो flow कर ही रहा है, थ करते हैं, इस का rapid hardening का हम लोग use करते हैं, दूसरा construction of airport, airport का construction हो, breeze का construction हो, railway sleeper का construction, roadway का construction, जो roadway होगा, उसका construction, यानि कि roadway में कहीं कहीं pot holes हो जाएंगे, अब hall, जो pot holes होगा, उसमें पानी उनिभरा होगा, हमको चाहिए कि जल्दी vehicle move कर रहा है, उससे highway से move कर रहा है, उसको ह लिए क्या करना होगा, हमको जल्दी से cement को set करवाना होगा, यहाँ पे हम लोग को क्यों करवाना होगा, कि भाईकल move कर रहा है, और हमको जल्दी से cement को set करवा करके दे देना structure को, तो हम लोग rapid hardening cement का हम लोग महाँ पे use कर लेंगे, अब देखेंगे construction of land post, land post यानि खंबा का हम लोग यहाँ पे construction करते हैं, इसका भी हम लोग construction करते हैं, और देखना थोड़ा सा इसमें, एक point है आपका, water का content इसमें ज्यादा लगता है मेरो भाई, इसके कारण इसमें shrinkage ज्यादा होता है, यह ध्यान में थोड़ा सा रखना है, ठीक है, अब देखते हम लोग तीसरा सिमेंट है आपका, low heat cement IS code recommended जो reference IS code है, इसका पुरा परपटी मिलेगा, IS 12-600-1989 में, ठीक है, it is also called high strength cement है, यानि कि low heat cement is also called high strength cement है, इसमें क्या करते हैं, low heat, direct इसका name से पता चल रहा है, heat कम होगा मेरे भाई, heat कम होगा, low heat होगा, C3S ज्यादा हीट देता है, more heat देता है, more heat of hydration देता है, लेकिन C2S more heat of hydration नहीं देता है, क्योंकि ये बाद के दिनों में strength देता है, ये बाद के दिनों में reaction करता है, ठीक है, तो C2S की मात्राइस में हम लोग बढ़ा देते हैं, और C2S जो होता है, वो strength देता है, बाद के दिनों में, यानिकि ज्यादा high strength ये देगा, और C3S की मात्राइस में हम लोग घडा देते हैं, क्योंकि लो heat cement है, cement यहाँ पर heat heat में कम होगा, properties इसका क्या चीज़ थूरा सा देख लो, fineness modular should not greater than 5% and soundness जो होगा आपका, वो should not greater than 10 mm, 10 mm soundness का मतलब वही लिचे clear वाला याद रखना, 10 mm expansion, initial setting time and final setting time, initial setting time जो होगा, इसका थूरा सद्यान रखना, सब में हम लोग 30 मिनट यहाँ पर देखे, इसमें should not less than 60 मिनट, 60 मिनट से कम नहीं होना चाहिए and should not greater than 600 मिनट से, या 10 आवर 20 को लिख सकता है, 600 मिनट को, compressive strength after 3 days जो होगा, वो मेरा बाइस should not less than 10 newton per mm square and after 7 days should not less than 17 newton per mm square and after 28 years should not less than 35 newton per mm square, अब देखेंगे, यूज इसका कहां पर करेंगे, हम लोग low heat cement का यूज कहां करेंगे, जहां पर मेरा देखो, construction of heavy structure, जहां पर heat ज्यादा आने like रहेगा, अब low heat cement है, अब देखो, बड़ा बड़ा dam हम लोग बनाते हैं, या बड़ा बड़ा जब हम लोग bridge बनाते हैं, वहां पर क्या होता, massive structure होता है, और वहां पर heat देखो, हमने बताया था, कि cement जो होता है, cement में पानी जहीं डालेगा, heat of hydration होता है, heat निकलता है, हम लोग इसी कारण से तो C2S यहां दिये हैं, कि heat of hydration कम होगा, जो worker वहां पर labor जो आपका काम करेगा, उसको heat कम लगेगा, ये थूरा सा ध्याम में रख करते हैं, construction of dam, dock and hardware, airport, construction of heavy base, इसमें दोखो थूरा सा क्या होता है, कि acid और sulfate attack, जो होता है, sulfate attack, इसमें कम होते हैं, और heat of hydration जो इसमें होता है, लगवा गए, 272 से 314 किलो जुल पर केजी होता है, और जो होता है, थूरा सा ध्यान में रखना, क्या चीज़, कि इसमें दोखो heat less होगा, heat कम होगा, तो भाई मेरे correct भी कम generate होगा, low heat cement को use करने से, ये भी ध्यान रखना है आपको, आप दखते हैं, चौथा जो इसमें है PPC, Portland Pojolana Cement में रभाई, Portland Pojolana Cement क्या चीज़ है, ये IS-4, 1489, 1991, Part 1 and Part 2 होते हैं, देखना PPC based cement जो होगा, पोजोलाना जो होता है, मिर भाई, वो एक exhaust material होता है, एक बरबाद material होता है, एक खराब material होता है, और जिसका विची जो obtain from कहा, thermal power plant या चीमनी से हम लोग को निकलता है, in the form of fly ash, fly ash के form में होगा, या वो bund clay के form में होगा, fly ash जो हम लोग करते हैं, PPC में कितना mix करते हैं, 30 to 35% हम लोग mix करते हैं, it has to resist against sulphate attack, इसके पास sulphate attack resist करने की चमता होती है, मिर भाई, ये थुड़ा सा ध्यान रखना, प्रपटीज देखते हैं, ये ब्राउनीस कलर का होता है, प्रपटीज इसमें ब्राउनीस कलर का होता है, initial setting time should not less than 30 minute and final setting time should not less than greater than 600 minute and fineness model should not greater than 5% and soundness value of PPC should not greater than 10 mm and यूज इसका कहां करत हैं तो construction of heavy or massive foundation में, PPC है, sulphate attack कम होगा, sulphate attack इसमें मतलब इसाने की चमता है, हम लोग heavy या massive foundation में करते हैं, foundation में हम लोग करते है, foundation का मतलब जानता होगा, structure which is below the ground level, वही foundation होता है, नीचे होता है, जो ground level का, ठीक है, hydraulic structure में हम लोग करते है, hydraulic structure जैसे की dam बनाना हो, वहां पे हम लोग इसका यूज कर लते हैं एवाटमेंट आफ बेज अन मैरीन वर्क मैरीन वर्क मतले किसी समुदरी इलाका में जो काम आपका होगा वो चीज के बारे में यह कह रहा है तीसरा इसमें मैं पचमा देखो ठाफिमंट आपको परने है इसके काला फौरसा नोट साबका डिटेल में दे गया है अब समझते चलो थूरा सा कुछ नहीं इसमें सविल 1 ऊसलtte मैं बडाई फ्री30-1988 अलसो कार्ण सुपर आस्थ हैं इसको हमा लोग एक और नाम से जांते हैं sulphate resistant cement को super sulphate cement से इसमें क्या होता है मेरे बाइच थोड़ा सा ध्यान दो slag plus calcium sulphate plus a small amount of OPC मिला करके हम लोग इसका mixer होता है यानि it is a mixture of slag and calcium sulphate and a small amount of OPC useful क्या होता है कि useful to resist against chemical attack chemical attack sulphate attack यानि कि जहां पर salt होगा उस इलाके में हम लोग इसका यूज करेंगे उस इसको resist करने के लिए यूज होता है c3s और c2s की मात्रा इसमें थोड़ा सा बढ़ाते हैं और low amount of c3a and c4f इसमें रखते हैं पर पटीज देखना थोड़ा सा fineness modulus जो होता है मेरे बाई यह should not greater than should not greater than 5% soundness value should not greater than 10 mm और initial setting time should not less than 30 minutes final setting time should not greater than 600 minutes यूज कहाँ पर हम लोग करते हैं it is used in chemical affected area जहाँ पर chemical affected area होगा वहाँ पर हम लोग इसका use करते हैं construction of chemical plant जहाँ पर chemical कोई plant बनाएंगे हम लोग है plant का मदद और chemical house बड़ा बड़ा house बन रहा है जहाँ पर chemical इस सब रखा जाएगा उसके लिए हम लोग यूज करेंगे chemical carrying severance pipe यानि कि जब कोई industry से chemical निकल रहा है pipe नाला का through वहाँ पे हम लोग उस नाला को जब बनाएंगे वो यही cement से हम लोग बनाएंगे under sea water अब देखो थुरा सा sulfate resisting है तो salt sulfate resisting बोले या salt resisting बोले तो समुद्री इलाका में क्या होता है समुद्र में वो salt की मात्रा जादा होता है हम लोग under sea water construction भी हम लोग यहाँ पे करेंगे यहाँ तक आपको clear हो गया हो गया अब sulfate resisting का यूज कहां नहीं करेंगे कहां कर लिए ये तो हो गया कहां नहीं करेंगे जहाँ पे मिर भाई बहुत ही important point यहाँ पे आपको बता रहें बहुत ही जबरदस्त point sulfate resisting का यूज हम लोग कहां नहीं करेंगे वो होता है जहाँ पे आपका chlorine chlorine मेरे भाई परजेंट रहेगा chlorine परजेंट रहेगा यानि कि sulfate resisting कहां पे यूज नहीं होगा it is not used where chlorine is present जहाँ पे chlorine chlorine परजेंट होगा वहाँ पे हम लोग इसका यूज नहीं करेंगे या temperature जो होगा वो आपका 40 degree से यदि कम होगा तो वहाँ पे 40 degree Celsius से तो वहाँ पे हम लोग इसका यूज नहीं करेंगे अब हम लोग देख लेते हैं थोड़ा सा और जो ठीक है देख मेर भाई white cement के बारे में white cement IS reference IS code IS का 8042 1989 जो cement होता है white cement comes from lime or stone and some amount of C3S, C2S and C3A जो इस बनता है मेर भाई ये कुछ amount जो होता है C3S, C2S and C3A का होता है बट ये lime or stone का main priority यहाँ पे होता है ठीक है generally used integration purpose जो ये white cement होता है ये strength के लिए use नहीं कि आता है decoration purpose यानि साजावट के लिए हम लोग white cement का हम लोग ये use करते हैं घर में देखता होगा white cement का use कहीं पर साजावट करना होगा जैसे कि पंखाउंखा लगता है तो उपर में जो लगता हूँ इसको में white cement का मतलब कुछ अस्ट्रॉक्चर भी बने होता है कुछ खिलो ना घरा भी white cement का बना होता है जो कि कम जोड़ होता है ये ध्यान में रखना थोड़ा साइड देकुरेशन पर पर पस अम लोग इसका यूज करते है objective question आ सकता ठीक है अस्ट्रेंट आप सिमेंट रिलेस देंड ओपी सी जो इसका स्ट्रेंट होता है उसके बादम लोग प्रपटी जिसका क्याता है फाइनस मोडला सुट नट ग्रेटर दन प्रेंट पर सेंट अंस वालिव इस तुट नट ग्रेटर दन टेंड में अन इनिसियल सेटिंग टाइम सुट नोट लेस दें 30 मिनट और फाइनल सेटिंग दांशुट नोट ग्रेटर दन 600 मिनट या 10 आवर इसी में देखते हैं कि बहुत ही जबरदस्त कोश्चन जो कि एससी जेई में पुश्च चुका है वाट इज कलर सीमेंट है कलर सीमेंट क्या चीज होता है जैसे हम लोग कोबाल्ट का हम लोग यूज करेंगे जैसे हम लोग कोबाल्ट का यूज करेंगे तो यह सिमेंट का कलर इरुए ब्लू हो जाएगा उसके बालनलों क्रों यूम अक साइड का जैसी हिसक्ट का कलर की अपारत मिलाने हे चेमेंट में डा ग्रीन कलर का होगा तो ऑब्जेकिटिव कोशों यहां से पुछ सकता है, ठीक है, short note CC कारों से हम लोग बोड पे देख रहे हैं, दुसरा आते हैं यहां पे 7th में blast furnace slack cement, आपको इतना पढ़ना नहीं है, लेकिन आपको उतना दे दे रहे, blast furnace slack cement, is reference, is code is का 455, 1967, slack होता है, देखो, blast furnace slack, आप लोग पढ़े होगे, iron का extension, मतलब कि लोहा का निसकर्शन, लोहा कैसे बनता है, ठीक है, तो उसमें blast furnace होता है, मतलब कि भठी होता है, उसी से जो निकलता है, slag, slag का formation, pig iron, यानि slag जो होता है, एक absorption material होता है, जो कि यह steel plant से आपका आता है, यह it is a mixture of lime, प्लस silka, प्लस alumina, इसमें heat generation जो होता है, निर भाई, लो इसका blackest gray color का होता है, fineness modular should not greater than 10%, and soundness जो होता है, should not greater than 10mm, and initial setting time should not less than 30 minutes, and final setting time should not greater than 600 minutes, compressive earth strength after 3 days, 60 newton per mm square से कम नहीं होना चाहिए, and after 7 days 22 newton से कम नहीं होना चाहिए, यूज कहाँ हम लोग करते हैं, तो repairing work में करते हैं, water supply का repairing work जो होगा, उसमें हम लोग यूज करते हैं, civil respite के जो repairing work होगा, उसमें करते हैं, construction of heavy या massive structure, याने की बड़े बड़े अस्ट्रक्चर में हम लोग इसका यूज करते हैं, अब देखो थुरा सा quick setting cement, बहुत ही important cement, in this cement ये थुरा सा समझने लग है, in this cement reduce the content of C3A and gypsum and increase the amount of C3A, थुरा सा इसको समझो, quick setting cement में हम लोग क्या करते हैं, कि reduce कर देते हैं, किसका, gypsum का, gypsum का और C3A का amount हम लोग reduce कर देते हैं, और gypsum और C3A जैसे ही reduce हो जाएगा, C3A reduce करने का मतलग heat कम हो जाएगा, वहाँ पे, करेगा, वहीं ने quick set होगा, gypsum का करता है, रोकता है set होने से, कि ज्यादा दिन तक तुमको रखेंगे, इसी कारण से cement को में हम लोग gypsum मिलाते हैं, कि cement में हवा हुआ लगे तो जल्दी set ना करें, तो यही कर रहा है कि reduce कर देंगे C3A and gypsum को, but increase करेंगे C3A को, C3A को क्य क्यों increase कर रहे हैं, हम लोग को quick setting चाहिए, C3A हम लोग जानते है कि quick setting देता है, earlier strength कैसे देता है, heat of hydration ज्यादा होता है, heat of hydration ज्यादा होगा, हम लोग को strength ज्यादा मिलेगा, यही चीज़ कह रहा है, यहाँ पे देखेंगे जो इसका properties होता है, initial setting time बहुत ही important, initial setting time 5 minutes होता है, सब में 30 minutes देखे थे, इसमें 5 minutes होता है मिला भाई, and finally sit कर जाता है, आधा घंटा में, तो इसका use कहाँ पे करेंगे, जहाँ पे हम लोग को water supply के जरूरत होगा, जहाँ पे हम लोग को जल्दी जल्दी मतलब के तुरत काम होगा, water supply करना हम को तुरत वहाँ पे कहीं पाइप पाइप वहाँ पे फट गया हम मतलब concrete का, तो उसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, इस cement का हम लोग यूज करके उसको हम लोगे, में repair कर सकते हैं, यहाँ कि use under running water construction, जहाँ पे water running होगा, water run कर रहा होगा, वहाँ पे हम लोगी structure में हम लोग कर लेंगे, last वापका है, high aluminum cement बहुत ही important, यह से CIG के point of this, बहुत important, यह cement है, C3 is not present, C3 is present नहीं होता है, C3 नहीं present होता है, तो यह seed and sulfate attack, जो होता है मिर भाई, इसमें कम होता है, यह cement में acid and sulfate attack कम होता है, तो acid and sulfate attack कम होगा, तो में लोग यूज कहा करेंगे, जहाँ पे acid and sulfate ज्यादा होगा, यह यूज कर रहा है तो देखो थुरा सा, यूज में उसमें लिख लेंगे कि under sea water construction में लोग करेंगे, इसमें जब C3 यह present नहीं है, हम लोग present क्या चीज है, बहुत important point यहाँ से याद रखने लाई, bauxite, lime, iron oxide and magnesia, 40-45 पांच, यहीं चीज यहाँ पे है, bauxite मिलाते है, lime मिलाते है, iron oxide मिलाते है, and magnesia मिलाते है, यहीं मिला करके हम लोगी cement का हम लोग manufacturing करते है, ठीक है, प्रपटेज इसका क्या चीज होता है, कि after one day, 30 newton per mm square से कम नहीं होना चाहिए, and after 7 days, 35 newton per mm square से कम नहीं होना चाहिए, and initial setting time, जो होगा, बहुत important, high alumina का initial setting time, 5 hour, and final setting time, 7 hour, कहीं कहीं पर यह fluctuate करेगा, है, बहुत तीन से सारे चार देदेगा, तीन से पास देगा, देगा है, ठीक है, initial setting time, तो यह आप लोग थोड़ा सा ध्यान में रखना है, soundness जो होगा, should not greater than 5, 5 mm, ठीक है, 5 mm, soundness जो होगा, इसका expense and 5 mm से ज्यादा नहीं होना चाहिए, तो आप लोग थोड़ा सा strength वाला जो वे गातक नहीं, unit यहाँ पर finish होता है भाई मेरे, अब हम लोग second unit aggregate लेकर के आएंगे, इसमें आपका कुछ point नहीं बचा है, थोड़ा सा storage of cement बला था, आपको भी बता देंगे, यह बेहतरी धंग से unit आपका समात हो गया है, तो बस भाई मेरे वीडियो का यही प्यंद करते हैं, thank you मेरे भाई, जहीं मेरे दोस्त